नमस्कार, this is again CA Nitin Kanwar. Sir, बहुत लोगों को प्रॉब्लम आ रही है in relation to capital gain tax. कल हमने डिस्कस किया था टैक्स रेट नॉन रेसिडेंट काटते हैं तो क्या रेट है, वो वो हमने डिस्कस किया था। आज हम डिस्कस करेंगे सर एक्चुअली सर वो जो लोगों ने, कुछ लोगों ने अपने सेमिनार में ये बोल दिया था कि अब तो तेईस जुलाई के बाद दो ऑप्शंस है, और कई लोग तो और आगे बढ़ गए। उन्होंने बोला भैया अगर एक ऑप्शन में लॉस है तो उस लॉस को उस हिसाब से, मतलब लेट अस से वन लोगों का कहना ये है कि सर अब तेईस जुलाई के बाद जो अमेंडमेंट हुई है, अब आपके पास दो ऑप्शन है, या तो आप इंडेक्सेशन का बेनिफिट ले लो या फिर आप बेनिफिट ले लो सर आपका सर विदाउट इंडेक्सेशन और ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट का। और कई कई स्पीकर से तो यहाँ तक बोलना शुरू कर दिया कि सर अगर आपको लॉसेस है तो लॉसेस भी आपकी कैरी फॉरवर्ड हो जाएँगे विद इंडेक्सेशन अगर आपकी प्रॉपर्टी तेईस जुलाई के बाद बिकी है। सर प्लीज अप्रिशिएट कीजिएगा सर, पहले इनकम टैक्स कैसे पढ़ते हैं वो पढ़ना समझना बहुत जरूरी है। अगर ये समझना है ये अमेंडमेंट कैसे हुई है। सर हमेशा चेक करें कि सर अमेंडमेंट कहाँ पे हुई है। Sir kindly appreciate if you read section 48, तो 48 के जो प्रोविजन में उन्होंने बोल दिया है कि सर जो ये कॉस्ट एक्विजिशन लिखी हुई है, कॉस्ट इंप्रूवमेंट लिखी हुई है ना, और वहाँ पे उन्होंने बोला था, प्रोविजन में लिखा था कि अगर ये लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन है तो ये index cost, index cost acquisition मानी जाएगी, इंडेक्स कॉस्ट इंप्रूवमेंट मानी जाएगी। वहाँ पे लिख दिया कि वहाँ पर जो प्रॉपर्टी बिकी है बिफोर ट्वेंटी थर्ड ऑफ जुलाई, तो काइंडली अप्रिशिएट तेईस जुलाई से पहले कोई प्रॉपर्टी बिकी है वहाँ पे इंडेक्सेशन का बेनिफिट मिलेगा, अदरवाइज नहीं मिल पाएगा। अब ये जो ग्रैंडफादरिंग हुई है वो जाके एक सेक्शन 112 में हुई है, और सेक्शन 112 क्या है सर? इनकम टैक्स का स्पेशल रेट है, राइट। अब इनकम टैक्स का स्पेशल रेट है, इसका मतलब क्या हुआ सर? सर इसका मतलब सर वो अगर आप 112 को ध्यान से पढ़ें, it talks about capital gain on total income, वो टोटल इनकम की बात करता है। और प्लीज अप्रिशिएट कीजिएगा, मैं हर सेमिनार में समझाता हूँ कि सर इनकम टैक्स में टैक्सेशन इनकम का नहीं होता, टोटल इनकम का होता है। तो इनकम, टोटल इनकम कब बनती है? Though it has been defined under section two plus forty five, लेकिन बहुत मैं ले, ले मैन में बता रहा हूँ आपको, वो इनकम बनती है, उसके बाद उसके रिलेटेड एक्सपेंडिचर जो होते हैं वो भी रिड्यूस होते हैं, उसके बाद अगर कोई एग्जम्पशन डिडक्शन मिलनी है वो भी आप क्लेम करते हैं, कहीं पे कोई लॉसेस सेट ऑफ करने हैं तो वो भी सेट ऑफ करते थे, उसके बाद जो इनकम बचती है वो बच के जिस पे टैक्स लगता है वो है टोटल इनकम। सेक्शन 4 को ध्यान रखें सर, टोटल इनकम पे टैक्स लगता है, इनकम पे नहीं लगता। तो प्लीज अप्रिशिएट कीजिएगा, ये अमेंडमेंट की है, ग्रैंडफादरिंग करी है, ये सेक्शन 112 में करी है, सेक्शन 48 में कोई अमेंडमेंट नहीं करी। तो उन, अगर मैं अमेंडमेंट को ध्यान से पढ़ूं, इसका मतलब क्या है कि सर जब आप long term capital gain calculate करेंगे तो ऐसे केस के अंदर आप अब नए लॉ की तरह, मतलब विदाउट इंडेक्सेशन बेनिफिट के बाद आप कैपिटल गेन कैलकुलेट करेंगे। अगर आपको कैरी फॉरवर्ड करना है, मतलब लेट अस से लॉसेस भी कैरी फॉरवर्ड होंगे तो सर आपके सर नए तरीके से कैलकुलेट किए जाएँगे। मान लीजिए आपको सेट ऑफ करना है, पुराना cap, long term capital loss है या उस साल में कोई और करंट, करंट ईयर का लॉन्ग टर्म कैपिटल लॉस है, उसे सेट ऑफ करना है तो भी आपको नए तरीके से कैलकुलेट करना पड़ेगा।
राइट। अगर आपको री इन्वेस्टमेंट करनी है, लेट अस से अगर मैं कमर्शियल प्रॉपर्टी बेचता हूं, let us से कमर्शियल प्रॉपर्टी बेचता हूं तो मुझे 54 एफ का बेनिफिट मिलेगा अगर रेजिडेंशियल प्रॉपर्टी के आगे इन्वेस्ट करता हूं। पर यही अगर मैं रेजिडेंशियल प्रॉपर्टी अगर लगाता हूं तो 54 का बेनिफिट लेना पड़ेगा। तो 54 पे काइंडली अप्रिशिएट कैपिटल गेन की बात करता है, 54 एफ के अंदर पूरे पूरे अमाउंट इन्वेस्टमेंट की बात करता है। तो काइंडली अप्रिशिएट री इन्वेस्टमेंट कहां पे और कैसे होनी है सर, वो नए तरीके से कैलकुलेट होनी है। तो नए तरीके से चाहे मैं सेट ऑफ की बात करूं, चाहे मैं कैरी फॉरवर्ड की बात करूं, चाहे री इन्वेस्टमेंट की बात करूं, चाहे मैं कैपिटल गेन कैलकुलेशन की बात करूं या एग्रीगेशन ऑफ इनकम्स की बात करूं, सबके अंदर नए तरीके मेथड से बनेगा, कोई दूसरा ऑप्शन अलाउड नहीं है। मैं फिर बोल रहा हूं, कोई दूसरा ऑप्शन अलाउड नहीं है, सिर्फ एक ही तरीका है। अगर 23 जुलाई का प्रॉपर्टी बेची आपने तो कैपिटल गेन नए तरीके से निकालना पड़ेगा, आपको इंडेक्सेशन का बेनिफिट नहीं मिलेगा। अब अगर आप रेजिडेंट इंडिविजुअल है या फिर एचयूएफ है, मैं फिर से बोलता हूं, रेजिडेंट इंडिविजुअल है या फिर एचयूएफ है, अब वहां पे उन्होंने बेनिफिट क्या दिया है? काइंडली अप्रिशिएट, कंपनीज पे ये बेनिफिट नहीं है, फर्म पे बेनिफिट नहीं है, एओपी पे ये बेनिफिट नहीं है, सर ट्रस्ट पे बेनिफिट नहीं है, बीओआई पे बेनिफिट नहीं है। It is only, this benefit is only available to resident individual और एचयूएफ। उन्होंने बोला अगर रेजिडेंट इंडिविजुअल और एचयूएफ है आप, तो ऐसे केस के अंदर काइंडली अप्रिशिएट सर आपको ग्रैंड फादरिंग दिए तो हुआ क्या, मान लीजिए ये सारा काम करने के बाद, ये सेट ऑफ करने के बाद, आपकी डिडक्शन, आपकी री इन्वेस्टमेंट के बाद या डिडक्शन एग्जेम्पशन लेने के बाद आपका कैपिटल गेन मान लीजिए बचा 1 करोड़ रुपए, और 1 करोड़ के हिसाब से मान लीजिए टैक्स बनता है से 40 लाख या फिर साढ़े एक करोड़ पे टैक्स बना साढ़े बारह लाख रुपए, राइट। अब ऐसे केस के अंदर आप रिकम्प्यूट करेंगे कि अगर पुराना लॉ जिंदा होता, सर प्लीज प्लीज अप्रिशिएट कीजिएगा, ये कुछ इस तरीके से लिखा हुआ है जैसे लिखा हुआ है पुराने लॉ में 149 के बारे में लिखा था, जहां पे उन्होंने बोला था अगर पुराना लॉ जिंदा होता तो जित, अगर केस पुराने साल में नहीं खुल सकता था तो अब भी नहीं खुल पाएगा। दो, असेसमेंट का टाइम 10 साल था, तो सेम वे आपको पुराने लॉ के हिसाब से दोबारा कैलकुलेशन करनी पड़ेगी। ये तभी हो पाएगा जब आपका सर नए तरीके से कैपिटल गेन टैक्स आ रहा है। अगर नए तरीके से कैपिटल गेन टैक्स नहीं आ रहा, पूरा का पूरा कैपिटल गेन सेट ऑफ हो चुका, या मान लीजिए आपको कैपिटल लॉस है, तो ऐसे केस के अंदर सर आप नए पुराने, पुराने तरीके में दोबारा नहीं जाएंगे। ये तभी जाएंगे जब आपका नए तरीके से कैपिटल गेन टैक्स आ रहा हो। और जब कैपिटल गेन टैक्स आ रहा होगा तो आप सर पुराने तरीके से दोबारा कैलकुलेट करेंगे। कब? जब आप रेजिडेंट इंडिविजुअल है या फिर एचयूएफ है। ऐसे केस के अंदर अब आप चेक करेंगे, अगर ये जो 12.5% वाला जो टैक्स है और ये जो 20% वाला जो निकला है, और वो मान लीजिए 20% वाला कम है और 12.5% वाला ज्यादा है, तो ओवर एंड अबव 20% वाला जो टैक्स है वो डिपार्टमेंट कहता है सर, इनकम टैक्स कहता है हम फॉरगो कर देंगे। What I want to say, let us say, जिस तरीके से मैंने बताया, अगर 1 करोड़ का कैपिटल गेन है और नए तरीके से आया तो 12.5% साढ़े बारह परसेंट, साढ़े बारह परसेंट, साढ़े बारह लाख रुपए हो गया। और मान लीजिए अगर मैं पुराने तरह से कैलकुलेट करता और कैपिटल गेन आता मान लीजिए 50 लाख रुपए, उसमें ट्वेंटी परसेंट कितना बना सर? ट्वेंटी परसेंट बना दस लाख रुपए। तो इसका मतलब जो ढाई लाख रुपए का जो अमाउंट है वो अमाउंट फोरगो हो जाएगा। पर मान लीजिए सर आपका सर नए तरीके से लॉस आया तो सर फॉरगो किसे करोगे आप? या फिर आप मान के चलिए सर नए तरीके से तो साढ़े बारह टैक्स, टैक्स आया और पुराने तरीके से कैलकुलेट करते हैं वहां पे लॉस आ जाएगा तो पूरा पूरा टैक्स फॉरगो हो जाएगा। तो मैं प्लीज अप्रिशिएट करूंगा, मैं आपको ये बता रहा हूं सर अमेंडमेंट 112 में करी है, 48 में कुछ अमेंडमेंट नहीं करी। 48 में सिर्फ बोला है भैया इंडेक्सेशन का बेनिफिट नहीं मिलेगा अगर आप 23 जुलाई के बाद बेच रहे हो। तो प्लीज अप्रिशिएट कीजिएगा सर 112 जो ग्रैंड फादरिंग का जो बेनिफिट है वो तभी मिल पाएगा जब आपको सर आपका टैक्स कैलकुलेट हो रहा है। मैं, मैं अगर समराइज कर देता हूं इसको, फिर से बोल देता हूं, मैं समराइज कर देता हूं sir. Kindly appreciate placement of section note करें सर। प्लेसमेंट सेक्शन मतलब 112 में अमेंडमेंट करी है और 112 कहां पे प्लेस्ड है sir? Special rate of taxes के अंदर। जो स्पेशल रेट ऑफ टैक्सेस के अंदर है तो इसका मतलब सर जो ग्रैंड फादरिंग है that is only in relation to tax. तो जो भी लोग इंटरप्रेट कर रहे हैं कि भाई साहब दो ऑप्शन मिल जाएंगे, कई लोगों ने तो यही बोला यार हम सर्कुलर इशू करा देंगे। सॉरी सर, सर्कुलर नहीं इशू हो पाएगा और इशू होगा भी तो that will be bad in law. अगर आप जजमेंट पढ़े अयूडा सर या न्यू नोबल सर जो आई थी 19 अक्टूबर 2022 को, जहां पे सुप्रीम कोर्ट ने बोला था भाई ये जो सर्कुलर निकाल रहे हो ना आप, अगर ये असेसमेंट प्रोविजन के रिलेटेड है तो तो मैं मान लूंगा ये बाइंडिंग है, पर अगर मान लीजिए कोई ऐसा सर्कुलर है जो सब्सटैंटिव लॉ की बात कर रहा है और सब्सटैंटिव लॉ कुछ और बोल रहा है और सर्कुलर कुछ और बोल रहा है, तो वो बाइंडिंग फोर्स नहीं रहेगा ऑन the court. मैं क्लियर हूं आपको सर? तो प्लीज अप्रिशिएट, पहली बात तो सर्कुलर इसका कोई इशू होगा नहीं। तो इसका मतलब अगर मैं समराइज करूं फिर दोबारा बोल देता हूं कि सर कैपिटल गेन अगर टैक्स आ रहा है नए तरीके से तो तो ग्रैंड फादरिंग का बेनिफिट है, अदरवाइज कोई दूसरा ऑप्शन नहीं है। तो what I want to say sir, जब आप कैरी फॉरवर्ड लॉसेस करेंगे या फिर आप सेट ऑफ की बात करेंगे, एग्रीगेशन ऑफ इनकम की बात करेंगे, करेंगे री इन्वेस्टमेंट करेंगे या फिर कैपिटल गेन की कैलकुलेशन करेंगे, कैपिटल गेन की, मैं टैक्स की बात नहीं कर रहा, कैपिटल गेन की, इन पांचों के लिए जब प्लीज अप्रिशिएट कीजिएगा, आपको नए तरीके से ही कैपिटल गेन कैलकुलेट करना पड़ेगा अगर प्रॉपर्टी 23 जुलाई के बाद है। पर अगर 23 जुलाई के बाद आपकी, अगर 23 जुलाई या 23 जुलाई के बाद ट्रांसफर हुई है, पर अगर मान लीजिए अगर आपका केस रेजिडेंट इंडिविजुअल और एचयूएफ है, ऐसे केस के अंदर ग्रैंड फादरिंग का बेनिफिट तभी मिल पाएगा जब आप प्रॉपर्टी लैंड और बिल्डिंग बेच रहे हैं, और लैंड और बिल्डिंग के अंदर सर अगर आपका टैक्स पुराने तरीके से निकालते वो अगर कम होता और नए तरीके से निकालते ज्यादा होगा, तो जो डिफरेंस है वो डिपार्टमेंट कहता है मैं फॉरगो कर दूंगा। तो इसको प्लीज ध्यान से पढ़े सर, गलत तरीके से इंटरप्रेट ना करें, और कोई भी और क्वेरी हो on capital gain tax please discuss कर सकते हैं मुझसे। Sir thanks a lot, happy learning, जय आईसीएआई, जय हिंद।